Hello दोस्तों, welcome to my new YouTube channel Shivaji Bundela. आज हम आपको लेके जाएंगे होंडा शोरूम में, जहां पे डिफरेंट डिफरेंट टाइप की एक्टिवा रखी हैं। क्योंकि लिए मैंने अभी रिसेंटली रॉयल इनफील्ड लिया था, तो मुझे अपनी वाइफ के लिए एक्टिवा लेना था, तो हम लोग पहुंच गए हैं एक्टिवा लेने के लिए, क्योंकि एक्टिवा भी घर के लिए थोड़ा ज़रूरी था। और हम पहुंच गए हैं पुणे के कोथरूड में एक अच्छे से शोरूम के पास, जहां पर बहुत सारी गाड़ियां थीं और ये मोस्टली होंडा का हेड ऑफिस भी था। यहाँ पे हमने फाइनली ये वाला कलर चूज़ किया और इसी को फाइनल कर दिया, क्योंकि ये कलर ना ही ज़्यादा गंदा होता है और ना ही ज़्यादा इतना ख़राब होता है। तो मैंने ये फाइनली कंप्लीट की और इसको बुक कर दिया। बुकिंग के बाद मेरा सबसे बड़ा कंसर्न था गाड़ी लेने से पहले कि मुझे बी एच नंबर ही चाहिए, क्योंकि लिए अदर स्टेट में जाने के लिए हर बार आर टी ओ चेंज नहीं करवा सकते। उसके लिए मुझे परफेक्टली एक ही नंबर चाहिए था, वो था बी एच नंबर। फाइनली गाड़ी के फीचर्स देखे, फीचर्स में ये था, ये 55 से 60 के बीच में एवरेज देगी। सिंपल गाड़ी थी, ज़्यादा वो नहीं था, 110 सीसी थी और हमको पड़ी ये 98,000 का। इसका जो प्राइस है पुणे में 97,800 है। और इसके जो फीचर्स हैं वो बहुत ही अच्छे हैं, बहुत अच्छा एवरेज देती है, क्योंकि वन वन टेन सी सी है। अगर हम वन ट्वेंटी फाइव सी सी जाते हैं तो उसका इंजन और माइलेज में बहुत डिफरेंस रहता है। इंजन अच्छा होता है, स्पेशियस होता है, लेकिन हमें फाइनली बुक कर दी। और उसके बाद ये देखिए मेरा बी एच नंबर आ गया, हमने बी एच नंबर लिया और आज वो फाइनल डेस्टिनेशन और डे आ गया जहां हमें गाड़ी डिलीवर होना था 10 दिन के बाद, क्योंकि डॉक्यूमेंट में थोड़ा प्रॉब्लम आया। और फाइनली हम पहुंच गए शोरूम पर अपनी गाड़ी लेने के लिए। सबसे अच्छा ये था शोरूम का कि जब तक नंबर प्लेट नहीं आएगी वो गाड़ी हैंडओवर नहीं करेंगे। नंबर प्लेट आ चुकी थी, उन्होंने गाड़ी हैंडओवर की, सब कुछ प्रोसेस हो चुका था और भैया वेट कर रहे थे कि जिसकी गाड़ी हो वो आए और अपना की लेके चला जाए। हम अंदर प्रोसेस में लगे हुए थे और काम कर रहे थे कि क्या-क्या रह गया है, क्या-क्या करना है। ये उन्होंने की बटन दिए हैं, सीट का, फ्यूल का और ऑन ऑफ का। इससे ये हमारा लाइट का है, ये परमानेंट लाइट जलती रहती है, क्योंकि जब से न्यू फीचर्स आया है लाइट ऑटोमेटिकली ओपन रहती है। इस गाड़ी में डिस्क ब्रेक नहीं है। और भी ज़्यादा फीचर्स बताने के लिए हमने जब गाड़ी घर पे लेके आए तो वहाँ पे एक ब्रीफली वीडियो बनाया है जो कि बहुत अच्छा बना है। इसमें जैसे कि भैया ने बताया कि कहाँ पे ऑन करेंगे तो सीट खुलेगा, कहाँ पे स्टार्ट होगी और कैसे करके ये हमें फ्यूल और वो बताएंगी। लेना हमारा था कि हमें 125 लेना था, लेकिन मूड इसलिए चेंज हो गया। 125 में ना पेट्रोल टंकी का थोड़ा इशू आ रहा था। ये उन्होंने स्टार्ट करके बताया। ऑफ का बटन पहले एक्टिवा में ऑन ऑफ का बटन नहीं आता था, सिर्फ स्टार्ट का आता था। अभी न्यू फीचर्स आया है, न्यू एक्टिवा है। ये सिक्स जी के बाद जो अपडेटेड वर्जन आया है ये वो वाली एक्टिवा है।
फाइनली भैया ने हमें सारे फीचर्स बताए। फीचर्स बताने के बाद अंदर हमें टंकी और टंकी के बाद सीट ओपन करके दिखाया कि कैसे कैसे सीट ओपन होगा। और उसके बाद हम लोगों ने गाड़ी को देखा। उसके बाद उन्होंने बताया गाड़ी लॉक कैसे होगा। मोस्टली जो सिंपल फीचर्स थे वो सारे फीचर्स उन्होंने हमें अच्छे से बताए और उसके बाद हमने फाइनली अपनी गाड़ी ली और हम अपनी घर की ओर निकल दिए। जब हम घर पे आए तो हमने यहाँ पे रखा, ये देखो होंडा का आगे लोगो लगा हुआ है और उन्होंने पूरी एसेसरीज लगा के दी। एसेसरीज इसमें इंक्लूडेड नहीं है। अगर आप एसेसरीज का चार्ज दोगे तभी वो आपको पे करके देंगे। एसेसरीज का चार्ज फोर थाउजेंड है, बट आपको डिस्काउंट में थ्री थाउजेंड तक ये मिल जाएगी ईजली से। ये हम अपने घर पे लेके आ गए थे, चारों तरफ एसेसरीज लगवाया है, की चेन है। और पहला सर्विस जो गाड़ी का आपको करवाना है वो सेवन फिफ्टी किलोमीटर या वन एंड हाफ मंथ में करवाना है, क्योंकि इतने में गाड़ी अच्छे से चल जाएगी और उसका जो मो-, मोबाइल है, स्क्रू है और बाकी सारी चीज़ें हैं वो सारी अच्छी हो जाएंगी। तो आप किसी भी नियरेस्ट आपका जो भी हो नियरेस्ट शोरूम पे जा सकते हो और वहाँ से ईजली आप अपनी सर्विस करवा सकते हैं। ऐसे करके जब हमने देखा गाड़ी के बहुत अच्छे फीचर्स थे, हम ऑलरेडी चला चुके थे इसको। बस इसका एक फीचर्स ये अच्छा था कि आप का माइलेज अच्छा देती है। पहली सर्विस से पहले भी फोर्टी से फोर्टी सेवन के बीच में दे रही थी। जैसे जैसे आप सर्विस करवा दोगे इंजन खुल जाएगा, क्योंकि मोस्टली मैंने इसे बहुत तेज़ नहीं चलाया है। स्पेसियस भी है, पीछे से लुक भी बहुत अच्छा बहुत अच्छा दिया है और हम गाड़ी लेके बहुत खुश थे। इसमें ई ट्वेंटी पेट्रोल भी आप यूज कर सकते हो, लेकिन ये मोस्टली नहीं करते हैं। जो सबसे अच्छा पेट्रोल होता है हम उसी का यूज करते हैं। ये घर पे आने के बाद हमने गाड़ी का ब्रीफ और वीडियो बनाया है। इसमें एक्स्ट्रा सबसे अच्छा फीचर्स दिया है, अगर आपने साइड स्टैंड ओपन कर रखा है तो आप गाड़ी एनी how open नहीं कर सकते, स्टार्ट नहीं कर सकते। मोस्ट ऑफ the time क्या होता है, मेरी वाइफ को जब चलाना होता है तो वो भूल जाती है स्टैंड और फिर वो बोलती है स्टार्ट नहीं हो रही है। लेकिन इसका ये प्लस पॉइंट है कि अगर आपका स्टैंड खुला है तो एनी how ये स्टार्ट नहीं होगी। फाइनली घर आके गाड़ी को धोया, धोने के बाद इसको बहुत अच्छे से साफ़ किया और फाइनली हम निकल गए अपनी गाड़ी की पूजा करने के लिए। पहले मंदिर पे पूजा करवाई, उसके बाद घर आए, क्योंकि जिसके लिए गाड़ी ली थी उसने उन पूजा की। हमारी वाइफ हैं, इन्होंने पूजा की गाड़ी की। उसके बाद निया ने भी की, क्योंकि निया बहुत खुश थी, अभी उसे घूमने के लिए मौका मिलने वाला था। फाइनली निया की ये सेकंड गाड़ी हुई, बुलेट के बाद उसने सिक्स मंथ में ये दूसरी गाड़ी हम लोगों को दिलवा दी थी, तो वो ऑलरेडी हमारे लिए बहुत लकी थी और वो भी बहुत खुश थी कि घर जाएंगे तो हम बुलेट पे घूमेंगे और यहाँ एक्टिवा थी। और जैसे ही उसके आने के बाद हम लोगों ने घूमना चालू किया तो पुणे एक्सप्लोर करना था और घूमना भी बहुत सारा था, क्योंकि लिए जब से ऑफिस की में बस चालू हुई थी हम लोगों ने घूमना चालू नहीं किया था। इसके लिए thank you for watching this video and please subscribe the channel. Any question please ask me.